Hello dear students, how are you today? I am your maths teacher Nupur Kulheri. Previous video में हमने exercise 5.1 of chapter number 5 Introduction to Euclid Geometry class 9th complete कर ली थी। इस वीडियो के अंदर हम एक्सरसाइज 5.2 करेंगे। उससे पहले हम कुछ बेसिक चीज देखते हैं। Equivalent version of Euclid fifth postulate. Euclid fifth postulate का एक और वर्जन है, इसे हम प्लेफेयर एक्सियोम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्लेफेयर एक्सियोम। क्या कह रही है ये? फॉर एवरी लाइन एल, देखिए ये एक लाइन एल है, ठीक है, and for every point P, यहाँ पे हमारा पॉइंट कौन सा है? P, not lying on M. ये जो पॉइंट पी है ये एल के ऊपर लाई नहीं कर रहा है। There exist a unique line, unique line मतलब one line M passing through P and parallel to L. अब देखिए P से पास होती हुई सिर्फ एक ही लाइन होगी M, जो कि L के पैरेलल होगी, ठीक है। आगे बात समझ में क्या कह रहा है कि एक लाइन है L, ठीक है, एक पॉइंट है P, इस पॉइंट से कितनी लाइन पास हो सकती है? एक लाइन M ऐसी पास हो सकती है जो कि L के क्या हो, बिल्कुल पैरेलल हो, ठीक है। अब देखिए सपोज करो ये एक और लाइन है जो P से पास हो रही है, but this line is not parallel to L. Similarly ये एक और लाइन है डॉटेड जो दिख रही है, ये भी P से पास हो रही है, but this line is not parallel to L. तो सिर्फ एक ही लाइन हो सकती है, there is a unique line which is parallel to L, ठीक है। आगे चलते हैं हम, आगे क्या कह रहा है, this result can also be stated in the following form. ये जो हमने अभी जो प्रीवियसली पढ़ा है इसे हम इस तरह से भी कह सकते हैं, टू डिस्टिंक्ट, दो अलग-अलग intersecting lines can not be parallel to the same line. दो इंटरसेक्टिंग लाइन है, ठीक है, सपोज करिए ऐसी लाइन और ये इस तरह से, तो ये दोनों लाइन एक ही लाइन के कभी भी पैरेलल नहीं हो सकती। जैसे इस लाइन की तो पैरेलल भाई ये लाइन होएगी इस तरह से कोई भी एक, और इसके पैरेलल इस तरह से लाइन होएगी, या इधर भी हो सकती है ये, बट ये दोनों एक ही लाइन सेम लाइन के पैरेलल नहीं हो सकती अगर वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। चलिए फिर एग्जाम्पल पे चलते हैं अपन। Example number 3, consider the following statement. देखिए एक स्टेटमेंट गिवन है हमें, क्या है, there exist a pair of straight line, pair of straight line मतलब दो लाइंस हैं हमारे पास, पेयर आ गया ना, that are everywhere equidistance from one another. देखिए हमारे पास दो ऐसी लाइंस हैं, स्ट्रेट लाइन पेयर है, जो हर जगह एक दूसरे से इक्विडिस्टेंस पर हैं। तो ये दोनों लाइन कैसी होंगी, ये अपन एल मान लेते हैं और इससे अपन एम मान लेते हैं। तो ये दोनों लाइन कैसी होंगी, अगर इक्विडिस्टेंस है मतलब दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, बिल्कुल सेम, तो वो लाइन क्या होंगी, एक दूसरे के पैरेलल, ठीक है। Is this statement a direct consequence of Euclid fifth postulate, explain. क्या ये जो स्टेटमेंट है हमें गिवन है, ये यूक्लिड फिफ्थ जो पोस्टुलेट है उसका ही कॉन्सिक्वेंस है, ये हमें बताना। देखिए इसका भी सॉल्यूशन देख लेते हैं अपन। तो देखिए सॉल्यूशन क्या कह रहा है इसका, take any line L and point P not on L, ठीक है, देन बाय प्लेफेयर्स एक्सियोम। अभी आपको बताया था मैंने प्लेफेयर एक्सियोम कौन सा है, ये वाला, ये जो है ना equivalent version of Euclid's fifth postulate, इसे हम क्या बोलते हैं, प्लेफेयर एक्सियोम भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए तो फिर आगे चलते हैं। Which is equivalent to the fifth postulate. अब ये किसके इक्विवेलेंट है, फिफ्थ पोस्टुलेट के। We know that there is a unique line M through P which is parallel to L. तो देखिए क्या करना है अपने को, एक लाइन बनानी है, कौन सी, L। तो बनाते हैं अपन एक लाइन L, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, टेक अ पॉइंट P, एक पॉइंट हमें लेना है P, not on L, L के ऊपर नहीं है। तो फिर प्लेफेयर एक्सियोम क्या कहती है, then by Playfair axiom which is equivalent to the fifth postulate, we know that there is a unique line M through P which is parallel to L. एक लाइन होगी M जो कि P से पास करेगी और L के क्या होगी, बिल्कुल पैरेलल, यही तो था। चलिए फिर now the distance of a point from a line is the length of the perpendicular, किसकी लेंथ है, length of perpendicular from the point to the line. This distance will be the same for any point on M from L. अब देखिए इस पॉइंट से M से अपन L के ऊपर एक डिस्टेंस लेते हैं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये M और L के बीच में हमेशा सेम रहेगा, ठीक है। चाहे आप M से L पर आ जाइए, चाहे L से M पर चले जाइए, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, and any point on L from M, so these two lines are everywhere equidistant from one another. तो हम क्या कह सकते हैं कि ये जो दो लाइन है L और M, ये हमेशा क्या है, इक्विडिस्टेंस है एक दूसरे पे से, चाहे आप किसी भी पॉइंट के ऊपर चले जाइए, ठीक है। चलते हैं फिर एक्सरसाइज के ऊपर चलते हैं अपन। एक्सरसाइज का first question 5.2, how would you rewrite Euclid's fifth postulate so that it would be easier to understand. देख लिए यूक्लिड का फिफ्थ पोस्टुलेट हमें रीराइट करना है हमारी ओन लैंग्वेज में, तो चलिए लिख देते हैं।
इजी फॉर्म में लिखना है अपने को। तो देखिए, तो यूक्लिड फिफ्थ पोस्टुलेट क्या था भाई, हमारे पास दो लाइन है, ठीक है, इसे थर्ड लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, है ना। तो अब ये जो दो लाइन है वो उस साइड मीट करेंगी जहां पे sum of interior angle less than क्या होगा, 180 डिग्री। तो लिख देते हैं अपन इसे लैंग्वेज में अपनी, when two lines are intersected by third line, when two lines are intersected by third line, then the two lines meet in that side where sum of interior angle, sum of interior angle is less than 180 degree. ठीक है, when two lines are intersected by third line, जब कोई भी टू लाइंस, सपोज करो L है और ये M है, ठीक है, तो ये थर्ड लाइन इसको अपन A मान लेते हैं। When two lines are intersected by third line, then the two lines, तब ये दो lines meet in that side, ये कौन सी साइड में मीट करेंगी, where sum of interior angle, जहां पे sum of interior angle 1 plus 2 और 3 plus 4 is less than 180 degree. ठीक है, रीराइट कर दिया हमने हमारी लैंग्वेज में, आप अपनी लैंग्वेज में भी इसको रीराइट कर सकते हैं। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। तो देखिए सेकंड नंबर क्या कह रहा है, does Euclid's fifth postulate imply the existence of parallel lines, explain. हमें एक्सप्लेन करना है कि यूक्लिड का जो फिफ्थ पोस्टुलेट है वो पैरेलल लाइन के एग्जिस्टेंस को बताता है। ठीक है, कैसे बताता है वो भी बताना है। तो देखिए हमने क्या बोला था कि टू लाइंस जो हैं थर्ड लाइन से इंटरसेक्ट हो रही हैं, तो वहां मीट करेंगी जहां पे sum of interior angle less than 180 degree है। ये चीज़ मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी, और ये भी चीज़ बता चुकी हूँ आपको कि अगर two lines are intersected by third line, sum of interior angles, मतलब ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है, तो अगर एंगल 1 प्लस एंगल 2 ना तो लेस देन हो ना ग्रेटर देन हो, इक्वल टू 180 डिग्री हो, तो ये एंगल 3 प्लस एंगल 4 भी 180 डिग्री का होगा, होगा कि नहीं होगा? और जब ऐसा केस हो जाएगा कि सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स जो है वो इक्वल टू 180 डिग्री होगा, तब हमारी जो ये दो लाइंस होंगी वो एक दूसरे के क्या होंगी, बिल्कुल पैरेलल होंगी। ठीक है, तो चलिए समझ में तो आपके आ ही गया होगा, सॉल्यूशन भी रीड कर लेते हैं इसका। If a straight line L falls on two straight lines M and N, अब देखिए ये क्या कह रहा है कि हमारे पास दो स्ट्रेट लाइन है, कौन सी, M और N, ठीक है, M और N, ठीक है। एक स्ट्रेट लाइन L जो है वो इसके ऊपर फॉल कर रही है, इसका क्या नाम है, L, ठीक है। Such that the sum of the interior angles on one side of L is two right angles. देखिए यही बात जो मैंने आपको बोली है कि भाई सम कितना हो रहा है, 182 right angles means 180 degree. Then by Euclid's fifth postulate the lines will not meet on this side of L. तो लाइंस कभी भी आपस में मीट नहीं करेंगी। Next we know that the sum of the interior angles on the other side of line L will also be two right angle. तो देखिए अभी आपको बताया ना कि सिर्फ इसी साइड नहीं, 1 प्लस 2 नहीं, 3 प्लस 4 भी कितना होगा, 180 डिग्री होगा। Therefore they will not meet on other side also, तो वो दूसरी साइड भी नहीं मिलेंगी। So the lines M and N never meet and are therefore parallel. तो लाइन जो M है N है वो आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी और वो एक दूसरे के क्या हो चुकी हैं, पैरेलल हो चुकी हैं। तो देखिए इस वीडियो के अंदर हमने एक्सरसाइज 5.2 के साथ साथ चैप्टर नंबर 5 भी कंप्लीट कर लिया है। होपफुली आपने इस वीडियो को और चैप्टर 5 की सभी वीडियो को बहुत एंजॉय किया होगा। आप सभी वीडियो को बहुत अच्छे से देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ। तब तक study hard and take care.